Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Shaila Khan को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी मजेदार और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
भारत के जो इलेक्शन है काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल भी दिख रहे हैं। हैदराबाद जहां से हमेशा असदुद्दीन Owaisi जो है जीतते रहे हैं, विन करते रहे, हैदराबाद में बहुत ज्यादा मुसलमान भी रहते हैं। तो इस दफा जो है आपने वहां पर लता जी को वहां से इलेक्शन बीजेपी लड़वा रही है। अब वहां की मुझे लगता है कि हैदराबाद के मुसलमानों को अब कंफ्यूजन में डाल दिया है कि वो वोट दें तो दें किसको, क्योंकि या तो वो जाएंगे मुस्लिम राज की तरफ या तो वो जाएंगे हिंदू बीजेपी के राज की तरफ। तो ये जो इलेक्शन है, मैं आपसे पर्सनली ये भी पूछना चाहती थी कि मुसलमानों का रिएक्शन ओवरऑल पूरी स्टेट्स के अंदर से किस तरह आ रहा है? क्या वो वाकई इस दफा भी बीजेपी को लाना चाहती हैं या मुसलमान, जैसे खबरें इंटरनेशनल मीडिया भी छाप रहे हैं, जैसे आपने भी बहुत से आर्टिकल पढ़े होंगे, भाई ये तो भारत की डेमोक्रेसी बस खत्म हो गई है, अब तो डिक्टेटरशिप आ जाएगी, अब तो मुसलमान माइनॉरिटीज को बहुत खतरा हो जाएगा। ये अमेरिका की वेबसाइट पे भी आर्टिकल छपे हैं कि मुसलमानों का बहुत खतरा होगा। आप तो मुसलमान हैं और मुसलमानों के बीच रहती है, तो क्या डिस्कशन चल रही है Owaisi को लेके या मुसलमानों के बीच क्या चल रहा है, इलेक्शंस है?
देखिए, मैं तो डिक्टेटरशिप शैला उस वक्त को कहूंगी जब इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी लगाई थी। मैं तो डिक्टेटरशिप उस वक्त को कहूंगी कि जब इमरजेंसी के वक्त में उन्होंने विपक्षी दलों को सारे के सारे को उठा करके उन्होंने जेल भेज दिया था। और उनका पाप और गुनाह क्या था विपक्षी दलों का, क्योंकि वो विपक्षी थे, इसके अलावा और कोई भी पाप नहीं था। मैं तो डिक्टेटरशिप उस वक्त को कहूंगी जब इंदिरा गांधी जी ने साधु स्लॉटर करवाया था। मैं तो डिक्टेटरशिप उस वक्त को कहूंगी जब इंदिरा गांधी जी ने सिखों के ऊपर अत्याचार करवाया था और उनके गले कटवाए थे। मैं तो डिक्टेटरशिप उस वक्त को कहूंगी जब इंदिरा गांधी जी ने अपनी सत्ता और अपनी सरकार बनाने के लालच में हर वो क्राइम किया और हर वो अमेंडमेंट और इम्प्लीमेंटेशन किया जिसमें विपक्षी दल के कोई लोग अपनी बातों को रखने के लिए पार्लियामेंट में थे ही नहीं। कोई भी इम्प्लीमेंटेशन या कोई भी बिल तब पास होता है जब पार्लियामेंट में विपक्षी दल भी होते हैं और उनकी भी राय रखी जाती है।
बिल्कुल
आप एक तरफ विपक्षियों को उठा करके जेल में भिजवा रही हैं, आपने न्यूज बुलेटिन, आपने राज्यसभा बुलेटिन, आपने लोकसभा बुलेटिन, आपने प्रेस मीडिया, आपने प्रिंट मीडिया, आपने रेडियो, आपने सारी चीजें बंद करवा दी, सारी चीजें बंद करवा दी।
बिल्कुल।
और आप लगी वक्फ बोर्ड को स्ट्रांग करने के लिए, आप लगी कश्मीर पे 370 लगाने के लिए, आप लगी कि कश्मीर को बर्बाद करवाने के लिए, आप लगी कि बस कैसे भी करके हलाल सर्टिफिकेशन अच्छे से जन्म ले। आप लगी All India Muslim Personal Law Board को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। आपने जो इम्प्लीमेंटेशन, इंदिरा गांधी जी ने जो इम्प्लीमेंटेशन इमरजेंसी के वक्त में लगाए, जो बिल पास करवाए, वो कैसे पास हुआ ये तो समझना पड़ेगा ना। विपक्षी तो थे नहीं, वो तो जेल में थे, वो तो जेल में थे। तो इमरजेंसी, इसको डिक्टेटरशिप कहा जाता है। अब आप मुझे बताइए कि मोदी जी के कार्यकाल में आपने 10 साल में जियोपॉलिटिक्स पे बहुत काम किया। अभी हालिया में तो मेरे साथ कम से कम 1.5 साल से आप बातचीत कर रही हैं और आप अपने होमवर्क को भी करके बैठती हैं। ऐसा तो नहीं है कि नाजिया जो बोल देती है आप वही सुन लेती हैं और आप मान भी लेती हैं। आप अपना क्रॉस क्वेश्चन बना करके रखती हैं, तब आप अपना होमवर्क करके रखती हैं। तो क्या आपको ऐसा डिक्टेटरशिप मोदी जी के राज में, मोदी जी के लीडरशिप में आपको दिखाई दिया कि सारी चीजें बंद कर दो, नाजिया आप पाकिस्तान चैनल पे बात नहीं करेगी, कोई न्यूज नहीं चलेगा, कोई बुलेटिन नहीं चलेगा, कोई विपक्षी दल से सवाल नहीं करेगा, कोई मीडिया वाला विपक्षी दल की बात नहीं सुनेगा? ऐसा तो नहीं हो रहा है। रोज मुसलमान मोदी जी को कोस रहे हैं, रोज मुसलमान मोदी जी को गाली दे रहे हैं। और कौन मुसलमान? मर्द मुसलमान। देखिए, असदुद्दीन Owaisi का चेयर उसी दिन हिल गया था जिस दिन माधवी लता जी को मैदान में उतारा गया था। एक पढ़ी लिखी तेज तर्रार फायर ब्रांड, अपनी फैमिली से फाइनेंशियली बेइंतहा स्ट्रॉन्ग, अरबों खरबों की संपत्ति, इतनी पढ़ी हुई कि अपने बच्चों को भी अपने घर में बैठा करके उन्होंने पढ़ा दिया है। और मतलब हर एक एंगल से वो इतनी स्ट्रांग है कि असदुद्दीन Owaisi ये नहीं कह सकता है कि वो लालच में आई, क्योंकि वो बोल ही नहीं सकता है, क्योंकि वो जानता है कि माधवी लता जी वो पहली औरत है जिन्होंने हैदराबाद जैसे मुस्लिम हाईली पॉपुलेटेड एरिया में ट्रिपल तलाक के खिलाफ अवेयरनेस फैलाया था। माधवी लता वो पहली औरत है जिन्होंने मुसलमान बेटियों को बचाया बेचने और खरीदने से। माधवी लता जी वो पहली औरत है जिन्होंने निकाह मसियार के खिलाफ आवाज उठाया, जो सफर की निकाह होती है। माधवी लता वो पहली औरत है जिन्होंने निकाह मुत्ता के खिलाफ अवेयरनेस कैंप लगाया और मुसलमान बेटियों को कहा कि तुम शिक्षित हो जाओ। आज देखिए, कोई अगर हैदराबाद के मुसलमान कंफ्यूज है तो उसकी वजह साफ है कि ये कंफ्यूजन आया क्यों। ये कंफ्यूजन इसलिए आया क्योंकि कहीं ना कहीं मुसलमानों को, हैदराबाद के मुसलमानों को ये एहसास हो गया कि असदुद्दीन Owaisi तो अपनी प्रॉपर्टीज बना रहा है, असदुद्दीन Owaisi तो अपनी लैविश लाइफ बना रहा है, 3.5-3 किलोमीटर का नाला ये तो मुसलमानों के लिए आज भी है। असदुद्दीन Owaisi का घर शीश महल जैसा है, असदुद्दीन Owaisi का बंगला जो है वो इतना खूबसूरत है कि अरबों खरबों का बंगला है, उसकी बीवी की संपत्ति इतनी ज्यादा है कि मुसलमान उस बारे में सोच भी नहीं सकता है। 3 टाइम का खाना खा ले वही बहुत है। तो एक मुसलमान लीडर को अपना मसीहा बनाने के बाद भी अगर मुसलमान पिता की बेटी बिक रही है, मुसलमान पिता की बेटियों का बलात्कार हो रहा है, मुसलमान पिता की बेटियों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, मुसलमान पिता की बेटियों का तलाक हो रहा है, मसियार हो रहा है, तो फिर ऐसे मुसलमान नेता की क्या जरूरत है जो किसी भी मुसलमान घर की बेटियों को ही सुरक्षित ना कर पाए।
सही बात।
आप सोचिए, असदुद्दीन Owaisi ने कभी भी अपने मंच पर किसी हिजाब वाली औरत को भी बैठने नहीं दिया है, कभी नहीं बैठने दिया है। अभी जब से वो माधवी लता जी को देखा है, वो 4-5 हिजाब वाली औरतों को अपनी कंपेनिंग में लेकर के घूम रहा है। अदरवाइज आप 1984 से आप गूगल में सर्च कीजिए, असदुद्दीन Owaisi के पिता ने, उसके अब्बू जान से लेकर के असदुद्दीन Owaisi तक किसी ने भी अपने मंच पर अपने साथ किसी भी मुसलमान औरत को, बाहिजाब औरत को भी उन लोगों ने कभी बैठने नहीं दिया। असदुद्दीन Owaisi एक ऐसा इंसान है जो पार्लियामेंट में के अंदर हमें नंगा करता है कि भैया हमारी मुसलमान बेटियों के लिए आप शादी की उम्र तय मत कीजिए, क्योंकि हमारे इस्लाम में age of puberty is age of marriage होता है। भाई Owaisi, सलवार झांकना बंद कर दो, तुम तो हमें जबान से नंगा कर रहे हो पार्लियामेंट के अंदर। भैया तुम तो कैमरा के सामने हमारे पीरियड्स के बारे में बात कर रहे हो, तुम कितने बेशरम मर्द हो। तुम्हारे घर में बहू बेटी है, तुम्हारी जवान जवान बेटी है, तुमने क्या 12 बरस के 11 बरस की उम्र में अपनी बेटियों की शादी कर दी क्या, जो तुम हमारे लिए तुम इतनी आवाज ऊंची करके हमें शब्दों के द्वारा पार्लियामेंट में भी नंगा करते हो, रोड पे भी नंगा करते हो और तुम कैमरा के सामने भी नंगा करते हो। तो कहीं ना कहीं जो शिक्षित मुसलमान है, जो बहुत एडुकेट मुसलमान है, जो लिटरेट मुसलमान है, या वो पसमानदा मुसलमान जो अपनी गरीबी से बहुत मतलब परेशान हो, जो अपनी गरीबी से तंग आ चुके हैं, जिनको ये समझ में आ चुका है कि भैया इसको वोट देने से भी हम तो वही गटर में पड़े हुए हैं, हमारे बच्चे तो वही जाहिल है, हमारे बच्चे को तो वही पंचर की दुकान में ही जाना पड़ रहा है, हमारे बच्चे तो वही रेड़ी लगा रहे हैं, हमारे बच्चे तो वही चार मीनार में जाकर के कुर्ता बेच रहे हैं और लेगिंग्स बेच रहे हैं, हमारे बच्चे तो वही जूस का ठेला लगा रहे हैं।
तंग आ गया।
तो असदुद्दीन Owaisi धीरे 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 अरबोपति, खरबोपति, डबल खरबोपति बन रहा है। लेकिन मुसलमानों के दिमाग में एक चीज आ चुका है कि माधवी लता जी कह रही है कि शिक्षित हो जाओ, और अगर शिक्षित हो जाते हैं और भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं से अगर हम स्कॉलरशिप वगैरह लेकर के शिक्षित हो जाते हैं, तो अगर हमारी बेटी टीचर बन रही है तो फिर हमारे घर में भूखमरी नहीं होगी, हमारा बेटा IAS IPS बन रहा है, डॉक्टर बन रहा है या टीचर भी बन रहा है तो भूखमरी नहीं होगी।
ये खैर।
तो ये सारी चीजें मुसलमानों के दिमाग में आ रही है, इसलिए मुसलमान कंफ्यूज हो चुके हैं कि क्या माधवी लता जी ही सही कह रही हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से बैठे बैठे मैं कहना चाहूंगी कि माधवी लता जी ही सही कह रही हैं, क्योंकि मुसलमान पढ़ेगा तो बढ़ेगा मुसलमान।
शिक्षा ही एक ऐसी चीज है, एडुकेशन ही एक ऐसी चीज है जो आपको आपसे मिलाती है, जो आपको आपके सेल्फ आइडेंटिफिकेशन और रिस्पेक्ट से मुलाकात करवाती है, जो आपको सम्मान दिलाती है, जो आपको बहुत बड़ा मुकाम दिलाती है।
बहुत।
सिर्फ शिक्षा एक ऐसी चीज है। आज नाजिया इलाही खान भी अगर जाहिल होती तो क्या आप मुझे बुलाती? आप तो मुझे नहीं बुलाती। क्या नाजिया इलाही खान अगर जाहिल होती तो क्या मैं सुप्रीम कोर्ट जाती? मैं नहीं जाती। नाजिया इलाही खान अगर जाहिल होती तो नाजिया इलाही खान को इतने बड़े बड़े मदरसे में लोग बुला करके बच्चियों को समझवाते कि नाजिया जी आप अगर बोलिएगा मदरसे में तो बच्चियां जो है वो दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम भी सीखेंगी। मैं मदरसा विजिट करती हूँ। अगर लोगों को मेरी इस बात को झूठ लग रहा है तो वो मेरे इंस्टाग्राम पे जाएं और वहां से फोटो देखें कि मैं मदरसा विजिट करती हूँ और मैंने अपनी जिंदगी में, अपने उम्र में 1000 से भी ऊपर मदरसे मैंने विजिट किए हुए हैं। मैंने बच्चियों को गोद में ले करके बैठ बैठ करके मैंने उनको समझाया है कि बेटा अलिफ बे ते से पढ़ना है, अल्लाह एक है, पाक और बेऐब है पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ना है, क्योंकि हम मुसलमान हैं इसलिए पढ़ना है। लेकिन साथ साथ A for Apple भी पढ़ना है, B for ball भी पढ़ना है, C for cat भी पढ़ना है, काखा गागा भी पढ़ना है, क ख ग घ भी पढ़ना है, साइंस भी पढ़ना है, ज्योग्राफी भी पढ़ना है। क्योंकि आपको अगर दीनी तालीम के साथ साथ और अपने लिए जन्नत बनाने के साथ साथ तो आपको दुनिया में भी रहना है ना, और जितने दिन दुनिया में रहना है उतने दिन तो आपको कमाना पड़ेगा और इज्जत भी बनानी पड़ेगी। तो वो कैसे बनेगी? वो स्कूल जाने से बनेगी, वो एकेडमिक क्वालिफिकेशन से बनेगी। तो मैं तो जाती हूँ मदरसा, और जिसको भी झूठ लग रहा है वो मेरे इंस्टाग्राम पे सर्च कर ले, मैं गई हूँ, 1000 से ऊपर तस्वीरें हैं जो मैं मदरसा विजिट की हूँ। तो लोग मुझे बुला रहे हैं ना। मुसलमानों के दिमाग में एक चीज तो आ रहा है ना कि भाई मुसलमान बेटियां अगर जो पढ़ रही हैं वो इतनी दूर दूर तक पहुंच रही हैं, तो बाकी भी मुसलमान बेटियां अगर पढ़ती हैं तो कल को उनके साथ उनका तलाक हो जाता है या उनका मसियार हो जाता है, तो वो अपने आप को प्रोटेक्ट तो कर सकती हैं, वो अपने आप को संभाल तो सकती हैं, वो अपनी इज्जत आबरू को बचा करके किसी के सामने हलाला का शिकार बनने की तो जरूरत नहीं पड़ेगी उनको। वो अपना कमाएंगी, अपना खाएंगी, अपनी जिंदगी को बहुत खूबसूरत बना लेंगी।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और नाजिया इलाही खान जी की खास बात यह है कि हमेशा ही वो फैक्ट्स और फिगर्स के ऊपर बात करती हैं और हमेशा ही मुद्दों को गहराई से समझाती हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी, जिसपे आपने देखा भारत की बेटी ने कैसे Owaisi को आड़े हाथों लिया और Owaisi की पूरी तरह से पोल खोल के रख दी। तो इस बार आपके क्या विचार है, इलेक्शंस कौन जीतने जा रहा है, हैदराबाद से माधवी लता जी या फिर Owaisi? अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार और नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।